नमस्कार, Glibs डॉट इन में आपका स्वागत है। पिछले लगातार एक महीने से आठ हत्या का खुलासा धमतरी के पुलिस अधीक्षक रजनेश सिंह ने किया है, जिसके बाद वो लगातार सुर्खियों में हैं। उनकी सामुदायिक पुलिसिंग से भी अब लगातार पुलिस और पब्लिक के बीच आपसी संबंध बढ़ने लगा है। इन्हीं सब बातों को लेकर हमारे संवाददाता ने उनसे खास बातचीत की। देखिए ये खास बातचीत।
हमारे साथ इस वक्त हैं धमतरी जिले के पुलिस कप्तान, जिन्होंने बमुश्किल एक महीने में ही आठ हत्या केस को सुलझा दिया है। उसके अलावा इनकी लगातार सामुदायिक पुलिसिंग पर जोर रहती है और इनका ये रहता है कि पुलिस और पब्लिक एक मित्रतावत व्यवहार करे और अपराध और अपराधियों पर नियंत्रण पाया जा सके। इस वक्त हम खास बातचीत करते हैं उनसे। सर, सबसे पहले तो बहुत कम समय है, बमुश्किल एक महीने आठ हत्या केस को खोला, कितनी बड़ी अचीवमेंट आप मान सकते हैं?
निश्चित रूप से देखिए, हत्या एक ऐसा गंभीर अपराध है, जब भी कहीं किसी प्रकार ऐसी घटना किसी क्षेत्र में होती है तो लोगों के अंदर एक निश्चित रूप से भय का वातावरण होता है और क्यों हत्या हुई, किस कारण से हुई, तब जबकि वो अंधा कत्ल होता है जिसमें कोई अपराधी तत्काल पता भी नहीं रहता है। तो ऐसे केसेस में अगर थोड़ा भी विलंब होता है तो फिर वो केस डिटेक्ट होना बड़ा मुश्किल हो जाता है। जैसा आप लोगों ने देखा, रत्नाबाधा में दो हत्याएं हुई, उसमें लगातार 24 घंटे हम लोगों ने मेहनत की, पूरी हमारी टीम ने। और उसमें पहले ऐसा लग रहा था कि परिवार का कोई व्यक्ति होगा, लेकिन जब तह तक गए अंदर तो धीरे-धीरे पता चला कि नहीं, वो उस लड़के के साथ जिनके पहचान थी उसके द्वारा किया गया था। तो और जो अभी जो ये हत्या का अपराध निकला है उसमें लगभग दो तो दो वर्ष पूर्व की हैं और एक एक वर्ष पूर्व का है और एक लगभग छः महीने हो चुके थे, मैं ज्वाइन किया था उसके तीन चार दिन पहले की घटना थी। ये जैसा कि मैंने बताया, ये काफ़ी लंबा समय गुजर चुका था, इसमें तमाम जांचें, बड़ी मेहनत की गई। ऐसा नहीं है कि इसमें पहले पुलिस ने मेहनत नहीं की थी, बड़ी मेहनत की थी पुलिस ने भी, लेकिन कई बार ऐसी चीज़ें होती हैं कि जब घटनाक्रम होते हैं इस प्रकार के तो उनको, उनकी समीक्षा बहुत ज़रूरी, एनालिसिस करना बहुत ज़रूरी है, विश्लेषण करना। उस विश्लेषण से जब हमने देखा, पाया कि इन घटनाओं में एक ब्रुटैलिटी है, एक क्रुएलिटी भी है, और विशेषकर महिलाओं के प्रति, तो वो बहुत इम्पॉर्टेंट क्लू था इसमें। मैंने पहले ही कहा था, यद्यपि पिंगला राज वाला केस जो है उसको मैंने इसमें शामिल नहीं किया था, लेकिन पिंगला राज का भी जो केस था उसमें और खपरी में जो पार्वती बांडे एंड उसकी माँ का मर्डर था और तेलिन सत्ती में, तीनों में जो क्रुएलिटी के साथ जो मर्डर किया गया है वो लगभग समानता थी। और सब में एक बारीकी से विवेचना में ये ये प्रतीत होता है कि कहीं उसका नज़दीकी व्यक्ति ने किया होगा, जैसा कि आपको मालूम है बांदे वाले में उसके भाई का नार्को तक कराया गया टेस्ट। तेलिन सती में भी शुरुआत में तमाम समाज के लोग, उस क्षेत्र के लोग भी उसके बड़े भाई पे शक कर रहे थे, लेकिन ये ऐसा साधारण मर्डर नहीं था। इसमें हम लोगों ने काफ़ी डाटा की एनालिसिस की, जैसा कि मैंने आप लोगों को बताया है कि मोबाइल मोबाइल टावर डंप जो होते हैं उसमें लाखों डाटा होते हैं मोबाइल की कॉल डिटेल के, और फिर ये फ्लोटिंग क्राउड है, यहाँ से निकलने वाले हज़ारों नेशनल हाईवे है, हज़ारों गाड़ियाँ निकलती हैं, उनमें से फिर ट्रेस करते करते उस स्पेसिफिक जो एज ग्रुप है 18 टू 14 40, फिर हमने उसमें आपके जो इलेक्ट्रोल वोटर लिस्ट होती है उसमें भी हमने ऐसी लिस्ट में निकाला, और फिर ऐसे लोग ऐसे लोग जो कि बिना किसी काम के हैं और कोई काम नहीं कर रहे हैं, लेकिन फिर भी बहुत उनका जैसे नशा करना और अपराध, छोटे मोटे अपराधों में संलिप्तता रहना, इस प्रकार की जो एक संदिग्ध लोगों को नैरो डाउन किया, और उसमें से हमने ये पाया कि कुछ 30-35 लोग की सस्पेक्ट, प्राइम सस्पेक्ट लिस्ट बनाई। उनके फिर नज़दीकी जितने भी रिश्तेदार, जितने भी ऐसे लोग थे, सबके उसके मित्र, दोस्त मित्र देखे। उनमें एक ये जितेंद्र ध्रुव जो आरोपी निकला, इसके दोस्त में एक लड़का है जिसका, जिसको जो कि स्टेटमेंट भी उसका हमने रिकॉर्ड किया है, उसने बताया कि मैंने सब एक इस व्यक्ति ने जो मेरा दोस्त है, ऐसे ही बैठने उठने की बात पे दोस्ती है, कान का एक बूंदे होते हैं उसको बेचने के लिए दिया था कि वो कहीं मिला है, तो उसको उसने बेच के उसको पैसे दिए थे।
जी जी।
अब वो उससे पूछा गया कि किस प्रकार का था, तो उसने जो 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 प्रकार बताया उसका, जिस प्रकार का वो बूंदे थे और कान के झुमके थे, वो ठीक वैसे ही थे जैसे कि तेलिन सत्ती में उषा सिन्हा की मौत, मतलब उषा सिन्हा पहनी हुई थी। इस पे हमारा शक और स्ट्रांग हो गया। इस शक से और बाकी और भी जो क्लू थे, जो टेक्निकल क्लू थे, उसके आधार पे उसको उठाया गया, पूछताछ किया गया। उसने प्रथम दृष्टया तो यही ये स्वीकार कर लिया कि हाँ मेरे को गहने मिले थे और पॉलीथीन में फेंके हुए मिले थे। एक दो दिन तक वो इसी तरीके से पूछताछ में उसने बताया। बाद में फिर उसने एक्सेप्ट किया कि हाँ वो हत्या मैंने की थी, मेरा बेटा है एक महीने का और मेरी पत्नी है और मेरी माँ है, उनको यहाँ से आप नहीं तो उनको मार देंगे लोग, मैं शराब पीता हूँ, नशा करता हूँ तो मेरे को पता नहीं क्या हो जाता है, इस तरीके का मेरे से अपराध होता है, ऐसा बताया। फिर इसके बाद फिर हम लोगों ने सिलसिलेवार पूछा है तो घटनाक्रम का एक एक जिस अनुक्रम में उसने घटना की है, एक एक चीज़ उसने फिर बताई, आप लोगों ने देखा भी होगा डेमो।
एज ए एसपी एक महीने में आठ हत्या का खुलासा आपके करियर के लिए कितना महत्वपूर्ण है ये?
बहुत महत्वपूर्ण है। अब तक की सर्विस में निश्चित रूप से ऐसे अवसर आते रहे हैं कि गंभीर अपराध हुए हैं और उनको डिटेक्ट किया गया है बड़ी मेहनत के साथ, और ऐसी बड़ी सफलताएँ और पहले भी मिली हैं। लेकिन आठ हत्याएँ करने वाला एक व्यक्ति, छह हत्याएँ करने वाला एक व्यक्ति, दो हत्या करने वाला एक लड़का, ऐसी, ऐसे अपराध वास्तव में पहली बार मेरे अब तक के सर्विस काल में हुए हैं।
अक्सर ये कहा जाता है सर कि पुलिस जो है काफ़ी लेट काम करती है और ये भी लोगों के मन में रहती है कि बिना पैसे के पुलिस काम नहीं करती। ये भ्रांति जो लोगों में है और कई बार ये लोगों पर उस दौर से गुजरते भी हैं, तो इस पर आप क्या कहेंगे?
निश्चित रूप से धारणाएँ, देखिए धारणा परसेप्शन से बनती है और ऐसी धारणा को पूरी तरीके से वास्तविकता के रूप में नहीं लेना चाहिए। सभी पुलिस के अधिकारी कर्मचारी बड़ी मेहनत से, बड़ी तन्मयता से अपना काम करते हैं, पूरी निष्ठा के साथ काम करते हैं। जहाँ तक बात रही कि किसी प्रकार की कोई कमियों की, तो वो कमियाँ हर एक व्यक्ति में हैं और हर जगह पर, हर जगह पर हैं। लेकिन मैं आपको यही बताना चाहूँगा कि अधिकांशतः इवन 99% लोग बेहतर काम करते हैं और बेहतर ही होता है उसका रिजल्ट।
जब से सर आपने पदभार ग्रहण किया है एक पुलिस महकमे में या लोगों पे एक नहीं है कि एसपी रजनेश सिंह नया प्रयोग करते हैं और उसमें काफ़ी हद तक सफलता भी आपको मिलती है, तो ये नया प्रयोग करने का मन कैसे आता है कि किस उद्देश्य रहता है आपका?
देखिए, पुलिसिंग एक बहु बहुआयामी काम है। पुलिसिंग तो एक आ, अगर हम कानून की दृष्टि में देखें तो उसके लिए एक सेट सेट ऑफ लॉ है और उसके तहत कार्य काम होता है। लेकिन जो हमारी ट्रेडिशनल पुलिसिंग रही है वो उस निश्चित रूप से उसका बड़ा ही महत्व है। बेसिक जो एडमिनिस्ट्रेशन है उसका बहुत महत्व है, वो तो हमको दैनंदिन करना ही पड़ता है, करना ही है। लेकिन इसके अलावा हम जो एक समाज में एक धारणा रही है कि पुलिस से भय है, पुलिस से डर होता है, जैसा कि आप लोगों ने देखा अभी कि बच्चों को हम लोगों ने थाने में बुलाया स्वामी विवेकानंद जी की जयंती के अवसर पर, और उनकी धारणाएँ कैसे परिवर्तित हुई। एक क्षण भर के, मतलब 10 मिनट के थाने में घूमना और पुलिस वालों के साथ बैठना और उनके साथ बातचीत करने में पूरी उनकी धारणा परिवर्तित हो गई। तो ऐसे कई प्रयोग हमको करना चाहिए जिससे कि पुलिस के पास लोग आएँ और पुलिस का नेटवर्क भी अच्छा रहे और पुलिस और पब्लिक में एक समन्वय हो। बिना आज के समय, बिना पब्लिक और पुलिस के कोऑर्डिनेशन के आज के समय में हम बेहतर कानून व्यवस्था या बेहतर पुलिसिंग नहीं कर सकते हैं। यहाँ तक बात रही कि अपराध और अपराधियों पर अंकुश लगाने की, तो उसके लिए भी ये बहुत ही पर्सनल चीज़ें हैं कि व्यक्ति के उस पर इंटरेस्ट पे होता है, व्यक्ति कैसे उसको इम्प्लीमेंट करता है। हर एक का अपना अपना कोई कहीं सेट ऑफ लॉ नहीं है, सेट ऑफ प्रिंसिपल नहीं है, ऐसा कोई सिद्धांत आपको कहीं नहीं मिलेगा कैसे करना है, ये करना है। लेकिन ये सब चीज़ें उसके लिए बेहतर होती हैं कानून व्यवस्था के लिए, जैसे कि सरप्राइज चेकिंग करना, पुलिस के लिए ज़रूरी है कि पुलिस की विजिबिलिटी पब्लिक में रहे, आम जनता में पुलिस दिखे भी, थानेदार या मुंशी या हवलदार या जो भी है वो सब थाने में ही बैठे रहें यदि, तो पुलिसिंग फिर बेहतर नहीं होगी। तो इसलिए उनको पैदल पेट्रोलिंग, जैसे पीक आवर्स है उसमें पब्लिक या महिलाएँ बच्चे ये सब निकलते हैं मार्केट में, तो उस समय पुलिस उनको दिखे और पुलिस कार्रवाई करते हुए दिखे।
सर, सामुदायिक पुलिसिंग के तहत पुलिस और पब्लिक का काफ़ी पास आ रही है, लेकिन वहीं कुछ पुलिस वालों का भी ये कहना रहता है कि पुलिस का खौफ जो है पब्लिक पर रहना ही चाहिए, तब सही जो है कानून व्यवस्था बन पाती है।
निश्चित रूप से पुलिस का खौफ अपराधियों पर रहना चाहिए, उसको थोड़ा सा मैं सुधारना चाहूँगा। पब्लिक में खौफ बिल्कुल रहने की आवश्यकता नहीं है। पुलिस का कार्य जो है वो कानून की दृष्टि से अपना काम करता है। जब कोई अपराध करता है तो उसके साथ पुलिस सख्ती से कार्रवाई करती है, कानून की अंतर्गत रह के। तत्काल उसकी एफआईआर होती है, उसमें जो भी प्रावधान है उसमें उसकी गिरफ्तारी होती है। लेकिन इससे इसका भय आम जनता में नहीं होगा ना, इसका भय तो अपराधियों में ही होगा, है ना।
सर, धमतरी शहर के कुछ एक अभी चोरी के खुलासे अभी महत्वपूर्ण बच गए हैं, तो कब उम्मीद की जाए?
निश्चित रूप से अभी चूँकि ये ऐसे गंभीर प्रकरण थे जिन्हें हमें प्रायोरिटी बेसिस में लेना था और इसलिए ये प्रायोरिटी में किया गया था। अब तक पिछले छः माह में या सात माह में जितने भी ऐसे मामले हुए हैं प्रॉपर्टी अगेंस्ट क्राइम में, सारे के सारे डिटेक्ट हुए हैं। तीन चोरियां जो मेजर हैं जो अगस्त में हुई थी उनके लिए भी काम कर रहे हैं। एक नगरी में भी चोरी है, पिछले वर्ष की है, नवंबर की, तो मेरी उसमें है वो प्रायोरिटी लिस्ट में, उसमें भी हम लोग काम कर रहे हैं। कुछ क्लू भी मिला है उसमें, कुछ और भी जगहों पे ऐसी चोरियां हुई हैं जिनका और इसमें काफ़ी समानता है, तो उसको हमने बोला है, वो उस तरीके से उसको जांच कर रहे हैं।
सर, गांजा तस्करों पर जमकर नकेल कसी जा रही है, अभी कोई मतलब बचकर नहीं निकल पा रहा है।
निश्चित रूप से जब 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 ज्वाइन करने के बाद हमने देखा कि हमारा जो धमतरी ज़िला है वो पड़ोसी राज्य के नवरंगपुर ज़िले से प्लस बस्तर के कोंडागांव, कांकेर, बालोद, दुर्ग, रायपुर, इन सभी ज़िलों से घिरा हुआ है और विशेषकर उड़ीसा राज्य तरफ से गांजा आने की सूचनाएं रहती रही हैं। चूँकि गांजा तस्कर इसका भी फ़ायदा उठाते हैं, रात में उस तरफ काफ़ी डेंस फॉरेस्ट है और ऐसा ऐसा प्रतीत होता रहा हो उनको कि नक्सल के कारण पुलिस रात में नहीं चेक कर पाएगी, लेकिन हमारी पुलिस ने काफ़ी लगातार उस क्षेत्र में एमसीपी लगाया, लगातार उस क्षेत्र में पेट्रोलिंग में रह के लगभग अब तक 30 क्विंटल से अधिक का गांजा पकड़ा है, जिसकी मार्केट में लाखों करोड़ों में उसकी कीमत है। इसके अलावा उन लोगों ने प्रयास ये भी किया कि समय बदलकर सुबह सुबह जब पुलिस ढीली रहती है थोड़ी, लेकिन उस समय भी हमारी एक पेट्रोलिंग बिल्कुल चैतन्य रहती है। कभी कोंडा गांव तरफ से इधर आने की कोशिश की, वहाँ भी पकड़े गए हैं। तो इस प्रकार अभी तक तो काफ़ी कार्रवाइयाँ हो चुकी हैं। इसका परिणाम उस क्षेत्र में जो फॉरेस्ट एरिया है उधर भी पड़ा है।
सर, सुदूर नक्सल प्रभावित क्षेत्र में आप आपके पुलिस आपके द्वार लगा रहे हैं, तो लोगों के मन से जो नक्सलिज्म का जो भय था वो कितना हद तक कम हुआ है?
निश्चित रूप से वहाँ पर अंदर अंदर सभी गांवों में, सभी अंदर के क्षेत्र के गांव में, जैसा कि समझा जाता है कि वो किसी डर से, भय से वो पुलिस का सहयोग नहीं करते या पुलिस के आने पर वो लोग बातचीत नहीं करते, ये बिल्कुल भ्रांति थी। हम लोगों ने अभी ऐसे सभी अंदरूनी गाँवों में, जिसको कि कहा जाता है बहुत अंदर के संवेदनशील गांव हैं, वो कहीं कोई संवेदनशील नहीं है, और वहाँ पर हम लोगों ने लगातार उन बच्चों के साथ, स्कूल के बच्चों के साथ खेल कूद का आयोजन, उनके साथ बैठ के पुलिस कैसे काम करती है, पुलिस कैसे आपकी मदद कर सकती है, आप कैसे पुलिस को सहयोग कर सकते हैं, आप कैसे इन आधुनिक अपराधों से बच सकते हैं, ये सब चीज़ें हम लोग बड़े आम जैसे एक अनौपचारिक तरीके से बातचीत करते हैं, उस तरीके से किया जाता है। गांव वाले बड़ी संख्या में आप लोग देखते होंगे कि वो लोग पार्टिसिपेट करते हैं। इसके अलावा हमने आओ संवारें कल अपना, जिसका कि उसमें माननीय मुख्यमंत्री जी ने भी रमन के गोठ में उल्लेख किया है, उसमें उसके अंतर्गत हम लोग जो युवा हैं, जो उनको प्रशिक्षित करते हैं, विशेषकर जो थोड़ा संडे और रविवार शनिवार को खाली रहते हैं हमारे अधिकारी कुछ, तो उस दिन ऐसे युवाओं को जो कि सेना और पुलिस में भर्ती होना चाहते हैं, तो उनको हमको उनको प्रशिक्षण भी दिया जाता है। तो वो काफ़ी पॉपुलर हो चुका है, आओ संवारे कल अपना। तो निश्चित रूप से अंदर गांव में पुलिस की बहुत अच्छी एक इमेज और पुलिस के साथ एक फ्रेंडली पुलिसिंग की जा रही है।
Thank you sir. ये थे हमारे साथ धमतरी जिले के पुलिस कप्तान रजनेश सिंह सर। उनका ये कहना है कि लगातार जो सामुदायिक पुलिसिंग हो रही है उससे पुलिस का जो खौफ है वो अपराधियों पर पड़ रहा है, न कि जो है पब्लिक पर। और पब्लिक और पुलिस लगातार जो है एक होकर के काम कर रही है और लगातार अपराधियों पर नियंत्रण भी पाया जा रहा है। ग्लिप्स डॉट इन के लिए अपने सहयोगी संदेश गुप्ता के साथ मैं भूपेन साहू।
For more information, log on to www.glibs.in.